इस दर्ती पर कुछ ऐसे रहस्यमय इस्तान है जहांकि अद्बूत बातों का सच हम आज तक नहीं डूण सकते हैं इन इस्तानों के रहस्य को हम खुद्रत का करिश्मा कहें या कोई वेग्यानिक कारण जिसके पल्सवरुप उस इस रहस्यमय इस्तान की आश्चरे जनक सचाई हमें चोंका देती है जी हां आज हम बात कर रहे हैं एक ऐसे गाउं की जहां हर परिवार में जुड़वा बच्चे ही जनम लेते हैं इस विचितर बात को जानकर हर किसी को बहुत आश्चरी होता है कि ऐसा क्या खारण है कि इस गाउं के अधिकांस परिवारों में जुड़वा बच्चे ही पैदा होते हैं यह गाउं जुड़वा चेरों से बरा हुआ है यह जुड़वा लोगों का गाउं है हमारे देश के केरल राजिये में जहां मलापूरं जिलेग में तिरमगांडी के पास है ग्राम कोहडीनी इस गाउं के परिवारों में जुड़वा बच्चे ही जनम लेते हैं इस तानिये लोगों का कहना है कि इस गाउं पर इस वर की अजीब औगरीब कृपा है कि जब भी यहां किसी परिवार में बच्चों का जनम होता है तो अधिक तर जुड़वा बच्चे ही पैदा होते हैं इस अनुमान के अनुसार यहां पिछले 50 वर्सों में लगबग 300 से अधिक जुड़वा बच्चों ने जनम लिया है यदि आप इस गाउं में पहुंच जाए तो आपको खुद इस बात का परत्यक सनुबव होगा आपको गाउं में हर तरफ एक जैसे दो चेरे वाले लोग नजर आएंगे विदादा का ऐसा चमतकार धर्ती पर कहीं नहीं है इस गाउं में परवेस करते ही आपको यहां लगा हुआ है एक बोर्ड मिलेगा जिस पर लिका है कि बगवान का अपना जुड़वा गाउं कोडीनी इस गाउं को विलेज और ट्विंज के नाम से भी जाना जाता है यसी क्या खास बात है इस गाउं में कि यहां जुड़वा बच्चे ही क्यों जादा पैदा होते हैं इस समझ में नहीं जाने कितने सोचकारिय किये जा चुके हैं इस गाउं में जुड़वा बच्चों के पैदा होने के कारणों के पीछे यहां का खानपान और रेन सेन पर काफी अध्यन किया गया लेकिन फिर भी इस गाउं में जुड़वा बच्चों के होने का रेश ये आज तक नहीं खुल सका है यहां के डॉक्टर्स खुद एरान है कोई कहता है कि यहां की मिट्टी में कुछ ऐसी बात है तो कोई और कुछ तर्क देता है लेकिन आज तक कोई इस आश्चरी जनेक सच को नहीं जान सका है यहां इतनी अधिक संक्या में जुड़वा लोगों के पैदा होने के कारण यह गाउं विशु परसित गाउं बन गया है लोग दूर दूर से यहां इस हेरानी बरे मंजर को देखने आते हैं जुड़वा बच्चे ही पैदा होने के कारण इस गाउं की जन संक्या भी तेजी से बड़ी है इस गाउं के कुछ माबाप हेरान भी नजर आते हैं क्योंकि कमाल की बात है कि जुड़वा लोगों कोई भी आगे चलकर जुड़वा संता नहीं पैदा होती है इसलिए उन्हें पहले से ही अपनी फेमेली प्लानिंग पर ध्यान देने की आवसकता होती है क्योंकि यदि उनके परिवार में दो बार डिलीवरी हो गई तो जुड़वा होने के कारण बच्चों की संक्या चार हो जाएगी इसलिए इस गाओं के मध्यम कमाई वाले ग्रामवासी परिवार में एक डिलीवरी कोई वरियता देते हैं क्योंकि अधिक बच्चों को पालना उनकी समता के बाहर है